हेलो यो, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Worksheet 4 की, जो कि Class 6 के लिए Science सब्जेक्ट के लिए जारी की गई है। ये 30 सितंबर की worksheet है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और ये अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। तो हम पिछली तीन worksheet में पढ़ रहे थे आपका चैप्टर कंपोनेंट्स ऑफ फूड, जिसमें हमने पिछली बार पढ़ा था कार्बोहाइड्रेट, और तो आज हम उससे आगे पढ़ेंगे प्रोटीन के बारे में। तो आइए देखते हैं प्रोटीन के बारे में क्या लिखा है। Children, in the last worksheet you read about carbohydrate and its test. Now in this worksheet you will be learning about protein. As you already know, protein are the nutrient needed for growth and repair of body. Do you remember the names of some food items which contain protein? तो पिछली worksheet में हमने कार्बोहाइड्रेट के बारे में पढ़ा था और इस worksheet में हम प्रोटीन के बारे में पढ़ेंगे। और प्रोटीन किस लिए ज़रूरी है? प्रोटीन हमारी ग्रोथ एंड रिपेयर के लिए ज़रूरी है। ठीक है बच्चों, अब क्या है, try to identify sources of protein from the pictures and put a mark on the picture which show a source of protein. तो अगर जनरल वे में देखा जाए तो हमें सारे सोर्सेज हम जब देखेंगे तो ये फैट का सोर्सेस है, ये भी फैट का सोर्सेस है, ये कार्बोहाइड्रेट का सोर्सेस है एक तरह से, ठीक है, और ये भी कार्बोहाइड्रेट का सोर्सेस मान सकते हैं हम। लेकिन ये जो दो सोर्सेस हैं, ये और ये, यानी एक तरह से अगर ये पनीर हो तो, और ये अंडे यानी एग वाइट, ये प्रोटीन के सोर्सेस हैं बच्चों। ठीक है, चलो तो आगे देखते हैं। आगे कह रहा है sources of protein. These are, these sources are milk, meat, fish, bean, cheese, egg white. ठीक है, तो ये सब आपके प्रोटीन के सोर्सेस हैं। अब बात करते हैं टेस्ट ऑफ प्रोटीन की। प्रोटीन का टेस्ट कैसे करें? याद हो जैसे हमने किसका टेस्ट किया था, हमने कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट किया था। सेम उसी वे में हम प्रोटीन का भी टेस्ट करके पता कर सकते हैं कौन से फूड प्रोडक्ट में प्रोटीन है कि नहीं है। तो अब करना क्या है देखते हैं। करना यह है कि take a small quantity of smashed food items in a test tube and add a few drops of water. यानी फूड जो है उसे बल्कि छोटी सी अमाउंट में दब, दबा करके, तोड़ करके, क्रश करके आपको टेस्ट ट्यूब में डालना है और फिर वाटर में क्योंकि वो बूंदे डाल करके उसमें उसे मिलाना है। फिर क्या करना है, 2 drops of copper sulphate solution और 10 drops of caustic soda solution को उसमें मिलाना है। इन दोनों को किसमें मिलाना है? जो आपका फूड मटेरियल आपने टेस्ट ट्यूब में लिया है। फिर क्या करना है? Then shake it well and let the test tube stand for few minutes. Stand for few minutes. Appearance of violet colour indicates the presence of protein in food item. तो करना क्या है आपको, इन्हें सबको अच्छी तरीके से मिलाना है और टेस्ट ट्यूब को सीधा रख देना है कुछ मिनट के लिए। अगर उसमें वॉयलेट कलर आ जाता है तो फूड सोर्स प्रोटीन जो है किसका है, प्रोटीन का है, वरना नहीं है। अब है बात फंक्शंस ऑफ प्रोटीन की। तो protein is required for growth and repair of body cells, ये हम लोगों को पता ही है। ठीक है बच्चों, तो आपके क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है नेम टू सोर्सेस और name two food rich in protein. तो फूड रिच इन प्रोटीन कौन से हैं? एग वाइट और चीज। ठीक है, फिर है write two sources of protein. तो सोर्सेज ऑफ प्रोटीन इनमें से आपको जो से अच्छे लगे वो लिख सकते हैं आप। ये सारे सोर्सेज ऑफ प्रोटीन है। ठीक है ना। फिर है what are the chemical required to test protein. तो chemical required to test protein है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन और कास्टिक सोडा सॉल्यूशन। ठीक है बच्चों, फिर है what happens to our body system if we eat insufficient amount of protein. तो growth and repair of body cell will be stopped. ठीक है, ये हो गया आपका। फिर है अगला, if you eat only meat and egg white every day do you get other nutrients also from food. तो इसका आंसर है नो, क्योंकि हर फूड किसी एक चीज़ में स्पेशलाइज्ड होता है। जैसे कार्बोहाइड्रेट वाला आपको प्रोटीन और फैट नहीं देगा, फैट वाला आपको कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन नहीं देगा। तो इसलिए एक फूड एक ही तरह का न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। ठीक है बच्चों, तो ये आपकी worksheet हो गई कंप्लीट और वीडियो भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.